नमस्कार मैं हूँ मित और गैजट्स फिर्यू के एक नए वडियू आपका स्वागत है दोस्तों शौमी ने वीसेंड ली अब भी ऐसे काफी सारे फोन लांच किया है चाया हो रेड्मी नोट फ़ाइब प्रो हो चाया हो वायर टू चाया हो रेड्मी का 6 प्रो या फिर हो Mi A2 सबी फूर्स आपको आल्मूस्स सेम डेजाइन के साथ में ही देखने को मिलते हैं जिससे कि जो शौमी के कल्जूर है वो थोड़ा सा बोर नने लगे हैं इस डेजाइन के साथ में क्योंकि almost सबी phones इसी design के साथ में आ रहे हैं लेकिन ऐसा नहीं है कि Xiaomi इसे change नहीं करेगा already Xiaomi तयारी कर चुका है इसे change करने की जिहां मैं बात कर रहा हूँ MI8 Lite की जो कि China में launch हो चुका है और India में भी बहुत जल launch होने वाला है जो कि आपको जेता है mid price segment में एक बहुत अच्छा design साथ में powerful processor तो कहने का मतलब यह है कि Xiaomi भी competition से बीचे नहीं रहने वाला है और mid price segment में बहुत अच्छा phone launch करने वाला है तो आज हम बात करने वाले हैं इसी phone के बारे में कि क्या-क्या मिलता है आपको M8 Lite में क्या आपको इस phone का इंतिजार करना चाहिए और यह phone इंडिया में कब launch होगा तो अगर आप भी चाना चाहते हैं इस phone के बारे में और ज्यादा तो बने रहीगा हमारे साथ इस वीडियो में दोस्तों सबसे बहुत करते हैं प्राइजिंग की तो आपको बता दे चाइना में फोन लांच हुआ है तीन वेरियंट में 4GB RAM 64GB storage 6GB RAM 64GB storage और तीसरा variant है 6GB RAM 108GB storage बात करें 4GB RAM और 64GB storage की तो वह आपको चाहिना में मिलता है 13009GB Chinese one मतलब इंडियन रुपिस के अकॉर्डिंग लगबग 15,000 रुपे की प्राइज में अगर हम बात करते हैं 6GB RAM 64GB storage की तो वह आपको मिलता है लगबग 18,000 रुपे की प्राइज में 15,000 रुपे की प्राइज में लांच किया जाए क्योंकि इंडिया में अभी competition इतना ज्यादा हो गया है कि सभी brand को सबसे पहले price को ज्यान में रखना पड़ता है तो हो सकता है कि इंडिया में भी यही phone 15-16,000 रुपे की प्राइज में लांच हो चलिए अब बात करते हैं इस premium look के साथ में आने वाला है इसमें कोई भी मिद हो रहाई नहीं है जैसा कि हम already देख चुके हैं जो MI series होती है बुचकि जो phone होते हैं काफी premium look के होते हैं हमने देखा है MI 8, MI 6, MI 7 की सारे phone हम already देख चुके हैं काफी premium look के साथ में यह देखने को मिलते है और MI 8 light भी हमें ऐसा ह देखने को मिल रहा है बात करते हैं इस फोन के डिस्प्ले का तो यहां पर आपको मिलने वाला है एक नौच वाला डिस्प्ले जो की होगा 6.26 इंचिस का यहां पर आपको मिलता है मिलने वाला है 24 Megapixel का Selfie Camera अब बात आती है performance की जैसा कि हमने आपको पहले ही बताया यहां पे आपको डिजाइन में अच्छा मिल रहा है यहां पे आपको powerful performance भी देखने को मिलेगा तो चाइना में यह फोन लाउंच किया गया है snapdragon के 660 chipset के साथ में means snapdragon का 660 chipset अब भी काफी popular हो रहा है mid price segment के phones में मतलब लगब पंदरा आजार पे की price में काफी popular हो रहा है snapdragon का 660 तो MI8 light में भी आपको snapdragon का 660 chipset ही देखने को मिलेगा और अगर हम बात करते हैं variant की तो जैसे कि हम आपको अलड़ी बता चुके हैं कि यह फोन चाइना में लाउंच हुआ है 4GB RAM 64GB storage 6GB RAM 64GB storage और 6GB RAM 108GB storage के साहथ में लेकिन इंडिया में यह हो सकता है कि यह है में ज्के साही चथ का 4GB RAM 64GB storage और 6GB RAM यह तो 44GB storage यहा फिर 108GB storage होगा तो हो सकता है कि यहां पर आपको बात करते हैं इसकी का तो यहां पर आपको मिलेगा 3350 है मैज का वैडरी और अगर हम बात करते हैं इस फोन की security का तो यहां पर आपको fingerprint sensor देखने को मिल जाएगा और face unlock भी देखने को मिल जाएगा जिहां इस variant में आपको जो fingerprint sensor मिलेगा वो rear side में मिलेगा तो कहने का मतलब यह है कि जो complete package है काफी अच्छा है काफी balanced है क्योंकि यहां पर आपको design अच्छा देखने को मिल रहा है यहां पर आपको performance भी काफी अच्छा देखने को मिल रहा है तो अगर यह phone 15-16,000 पर ही प्राइज में ही इंडिया में आता है तो नो डाउट जो competition है चाय हम बात कर ले फिर realme 2 pro की चाय हम बात कर ले Nokia के 6.1 plus की चाय हम बात कर ले Motorola के वन पावर की इनको काफी अच्छी टकर मिलेगी अगर इसी pricing में launch होता है इंडिया में MI 8 line अब सवाल याता है कि इंडिया में यह phone कब launch इंडिया में है मतलब आपको यह phone दिपावली के बाद ही देखने को मिलेगा तो अगर आप सोच रहे हैं MI 8 light लेने की या फिर आप चाते हैं कर सकते हैं तो यही था आज की वीडियो में उमीद्य आपको पसंद आया होगा आपका क्या सोचना है इस फोन के बारे में आप क्या चाते हैं कि यह phone इंडिया में आये या ना आये क्या आप इस फोन का वेट करना चाते हैं आपको क्या लगता है कि यह कौन-कौन से फोन से कमपेडिशन करेगा नीचे हमें कमेंट सेक्ट में जरूप देगा आज के वीडियो में उम्मीद है आपको पसंद आया होगा तो इस वीडियो को लाइक और शेर करना बिल्कुल मत बूलिएक अगर अगर आपके वीडियो देखना तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजी अगर अगर आपके वीडियो में तब तक के लिए आपके दिन शुप रहें